Good morning all of you, current affairs dose 12 में आपका स्वागत है हम पूरे questions के मादिम से guest training लेने की कोशिश करते हैं और ये जानते हैं कि कैसे question को solve करना है objective level पर साथ ही mapping के questions, environment और conservation से जुड़ावा question आपको इस series में मिलता है तो अंतक बने रहे, start करते हैं अपने motivational thoughts से You were born to be a player, you were meant to be here and this moment is yours एक player हैं कि उद्धा हैं और इसी बात को याद रखते हुए आपको अपने उस उद्धेश को पूरा करना जिसके लिए आप यहाँ पर हैं तो ये जो moment होता है, वो हर moment आपके लिए होता है कोशिश करें कि शुरुवात दिन की इस session के साथ की जाए मतलब सुभा उठने की कोशिश की जाए और पूरे दिन को energetic और schedule बना के आगे काम किया जाए चले स्टार्ट करते हैं आज का पहला सवाल आपके सामने है थोड़ा सा लेंदी हो सकता है बट बहुत ही आसान है इसको पढ़ने की कोशिश कीजए कोपरेटिव बैंक और कोमर्शल बैंक में क्या डिफरेंस होता है इसी टॉपिक पर ये कोशिशन है यहाँ पर अर्वन कोपरेटिव बैंक का नाम लिखा हुआ है जैसे कोमर्शल बैंक को पूरी तरीके से अर्वी रेगुलेट करती है वैसे ही USB को अर्वी के दौरा पार्टली रेगुलेट किया जाता है मतलब पूरी तरीके से रेगुलेट नहीं किया जाता है तो ये fact आपको बताना है statement सही लिखा हुआ है या गलत ये difference है या नहीं है दूसरा statement है unlike commercial bank which are structured as joint stock companies वहीं दूसरी तरफ जो cooperative banks होते हैं they are structured as the cooperatives that means जो इनके member होते हैं उनके पास काफी जादा और even unlimited amount में liabilities होती है तो आपको बताना है दोनो statement में कौन सा statement सही या गलत हो सकता है इसके लिए आपको cooperative bank के बारे में पता होना चाहिए ये commercial bank के बारे में पता होना चाहिए और भी ये news में था तो हमने discussion किया तो स्वेसे question को आपको दिया गया है दोनो statement बिल्कुल सही है यहाँ पर cooperative bank के गनम बात करते हैं तो उसको partly regulate किया जाता है जो की state government और central government के अंतरगत आता है तो ये भी जो fact है organization इसका नाम याद रखना है और जो पहला factor में देखा वो भी बहुत important है तो आगे बढ़ते हैं इसको आप ध्यान से expression को पढ़ लेंगे और एक जिगा पर note कर लेंगे अगला सवाल है निक्स कोईशन है क्या क्यों पोर्ट is situated in which of the following country ये पोर्ट कौन सी कंट्री में situated है Singapore, Myanmar, Cambodia या फिर Maldiv आपने कोई news पढ़ा हो आपको किसी तरीके से याद आ रहा हो यहाँ पर या फिर अगर आपको Singapore में कौन कौन से पोर्ट से वो याद आ रहे हो Cambodia, Myanmar, Maldiv तो आप guess कर सकते हैं ये एक factual question है लेकिन बहुत important होता है इसका answer guess करने के कोशिश कीज़े अपनी मर्जी से फिर आप answer देखेंगे and the answer is Myanmar, ये देखें लोकेशन आपको दिख रहा है इस पोर्ट का ये हिस्सा यहाँ पर ये मैमार है और यहाँ पर ये क्या पाव पोर्ट है और इस तरीके से ये पूरा traveling way है और trade का ये रास्ता बहुत आता important होता है new trade route को बनाने की कोशिश की जा रहे है इस वज़े से ये पूरा ये port वगरा news में आया हुए अभी तो यहाँ रखेगा इसको ये location बहुत important है यहाँ पर गौदार पोर्ट और इधर ये च्छाबार पोर्ट जो की इरान में है यहाँ यही पर है हॉर्मूज स्ट्रेट तो ये सारा जो location है बहुत important है इसको एक बार रोज अपने map में देखा करेंगे आगे बढ़ते हैं अगला सवाल है मेगदूत आप के बारे में आपने सुना इस आप का नाम मेगदूत आप कि स्ट्री से संबंदित है दो statement given है यहाँ पर हो सकता है कि एक्जाम में आपको simple एक fact business precaution पूछा जाएगा तो मेगदूत आप में आपको बताना है पहला statement it will provide forecast relating to temperature, rainfall, humidity and wind speed and direction मतलब जो यह cyclonic activities होती है rainfall से लेकर के overall speed का क्या direction है कितनी speed है wind की उन सभी के बारे में यह application बताएगा दूसरा statement है it has been developed by the Indian Metallurgical Department IMD के गरस को develop किया गया है और उनके साथ Indian Council of Agriculture Research ने मिलकर के काम किया है तो क्या यह statement सही लग रहा है यह दोनों statement सही हो सकते हैं क्या make doot application को IMD के साथ ICAR मिलके बना सकती है और दूसरा जो सवाल है कि इसका उदेश क्या है कि यह forecasting provide करेगा rainfall humidity की क्या पर आप guess करें इसके नाम से relate करने की कोशिश करें मेग दूत है तो मेग दूत क्यों नाम रखा गया होगा और इसका क्या aim हो सकता है तो जब आप इसके नाम वगर से relate करेंगे तो आप थोड़ा guess कर पाएंगे कि सही है या गलत है दूसरे statement में IMD में तो आपको problem नहीं होगी बट जब हम ICAR की बात करेंगे तो वहाँ पर confusion हो जाएगा लेकिन अगर हम इसके पहले statement से इसको compare करते हैं तो यह दूसरे को contradict नहीं कर रहा है जैसे rainfall humidity temperature वगरा को अगर नापने की बात है तो अगर नापने की history of earth science and agriculture के द्वारा launch किया है यह mobile application और यह बिलकुल उसी तरीके से crop, livestock, specific weather based चीजों को provide करेगा, forecasting करेगा और वो भी local language में यह fact आपको याद रखना है कि local language में यह weather forecasting करने में capable होगा application और इसके बहुत सारी और खासियत है 150 district में अलग अलग जगा पर इसको enable किया जाएगा important यह news भी है important यह fact भी है इसको याद रखना है आगे बढ़ते हैं अगला सवाल है English channel यानि की mapping पर based English channel का अपने नाम सुना है यह कहाँ पर है English channel कौन कौन से country यूरोप का map याद करने की कोशिश कीजिए और यहाँ पर जो country का नाम लिखा हुआ है उसको memorize कीजिए कि यह answer is a that means France England और France के बीच में आप देख सकते हैं यहाँ पर यह England का हिस्सा है और यह France है यह Strait of Dover है यह भी आप से question बन सकता है और this is called English channel ठीक है तो यह याद रखना है fact कि France और England के बीच में है English channel यही पर Strait of Dover भी है जो exam में आ सकता है इस तरफ यह North Sea का हिस्सा है और यहते भ सवाल है बॉस्फोरस स्ट्रेट के बारे में बॉस्फोरस स्ट्रेट कहां पर है कौन सी दो water body को connect करता है बॉस्फोरस स्ट्रेट काला सागर और मर्मरा का सागर यानि कि Black Sea and Sea of Marmara Sea of Azov या फिर Mediterranean Sea या भूमद्य सागर Atlantic महा सागर या Red Sea and Gulf of Aden तो यह चार ओप्शन है आप अ कौन सा स्ट्रेट है उसका नाम क्या है तब भी आपका अंसर निकल सकता है Mediterranean Sea Atlantic Ocean के image को picturize करें देखें वहां पर कौन सा स्ट्रेट आपको दिखाई दे रहा है तो इसका सही आंसर क्या होगा बॉस्फोरस स्ट्रेट कौन से दो water body को connect करता होगा the answer is black sea and sea of murmura location आपके सामने है this is the location यह black sea का हिस्सा है यह sea of murmura है और यह state of bus forest है तो एक जगह पर इसको लिख लेंगे सारे factual information को geography में इक्जाम में अगर आ जाता है तो आपके marks जो है वह सिक्या और mapping करी रहें लिकने साथ-साथ आपको अपने map में भी जाकर कि इसको locate कर देना है कि यह कहां पर है ताकि आप इसको कभी भूले ना black sea and sea of murmura आया रखना है आगे बढ़ते है अकला सवाल आयूसियन की red list में देखे अभी wildlife week चल रहा है और उसमें जितने भी ये endangered zone में इस्पेसीज है उनके बारे में बातचीच उनको conserve करने की कोशिश की जा रही है तो उसी में नीलगरी लंगूर का भी नाम सामने आया है critically endangered है, endangered है या least concern या फिर vulnerable कौन से status दी गई है आयूसियन western guards में पाए जाते हैं इसे heels पर दुनिया के old monkeys में से एक है इनको vulnerable का status दिया गया है इनका काफी खत्रा होता है और इनकी poaching बहुत जाता होती है तो ये important information है एक species का भी हमने या पर include कर लिया है और ऐसे ही हम लोग आगे भी important questions को देखते रहेंगे ये information institute के बारे में है आपक आपको जरूरत हो इसमें कि आप देख सकते हैं क्या कैशी से मौजूद होती है test series अभी start होने वाला है means के लिए काम आपका चली रहा है जो भी लोग नए सरे से काम start करना चाहते हैं वो बिलकुल approach कर सकते हैं नया session अभी just start हुआ है 2020 के लिए तो आपको उसमें बहुत अच information में तो इसके लिए आप details ले सकते हैं और हाँ इस session में जरूर बने रहें and thank you so much को subscribe कर ले कर अभी तक आपने नहीं किया है share जरूर करें और bell icon को प्रस करें ताकि notification सही सब्सक्राइब करें